Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. ये सेकंड पार्ट होने वाला है inception movie का और पहला वाला पार्ट मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन करा हुआ है, उसका लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूंगी तो आप उसको पहले देख लेना। हमारा यहाँ पे एक्सप्लेनेशन शुरू होता है जहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि Cobb यहाँ पे अपना एक प्राइवेट ड्रीम वॉक कर रहा है और एरियंडे यहाँ पे उसके ड्रीम के अंदर घुस जाती है। यहाँ पे जब उसके सपने में वो घुसी होती है तब उसको मालूम चलता है कि Cobb ने यहाँ पे खुद में ही एक प्रिजन टाइप मेमोरी का बनाया हुआ है जहाँ पे उसने जो उसके दिमाग का प्रोजेक्शन है मेल को लेके उसको उसने वहाँ पे ट्रैप करा हुआ है। यहाँ पे वो उसको बाद में इस बात की वार्निंग भी देती है कि वो कितना भी कोशिश कर ले मगर वो मेल को वहाँ पे बहुत लंबे समय तक ट्रैप करके नहीं रख पाएगा। दूसरी तरफ यहाँ पे उन लोगों को खबर मिलती है कि रॉबर्ट का जो फादर है वो मर चुका है और अब जो उनका ऑपरेशन है वो स्टार्ट करने का समय आ गया है। आगे हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पे रॉबर्ट और वो जो टीम है पूरी उनकी वो सारे मिलके फ्लाइट को बोर्ड करते हैं और यहाँ पे Cobb जाता है और सेडेट कर देता है रॉबर्ट को। पहले वाले लेवल पे वो लोग यहाँ पे एबडक्ट करना चाहते हैं, बेसिकली किडनैप करना चाहते हैं रॉबर्ट को, मगर यहाँ पे उल्टा उन पे अटैक हो जाता है उसके सबकॉन्शियस प्रोजेक्शंस को लेके। यहाँ पे सेडो को तो यहाँ गोली लग जाती है मगर बाकी जो लोग हैं वो किसी तरह से मैनेज कर पाते हैं कि वो वहाँ पे एक वेयर हाउस के अंदर जाके अपने आप को किसी तरह से बचा लें। यहाँ पे हमें पता चलता है कि रॉबर्ट को ऑलरेडी एक ड्रीम एक्सट्रैक्टर ने अच्छे से ट्रेन किया हुआ है कि अगर कोई उसके ड्रीम के अंदर घुस के उसको इन्फिल्ट्रेट करना चाहे तो उससे वो अपने आप को कैसे बचाए, और इसी वजह से उसके जो सबकॉन्शियस था उसने यहाँ पे उसको बचाया था जब यहाँ पे Cobb और बाकी सारे लेवल वन में उसके माइंड के अंदर घुस के उसको किडनैप करना चाह रहे थे। यहाँ पे वो लोग बोलते हैं कि सेडो को हम लोग जगाएंगे उसको मार के, मगर Cobb यहाँ पे उनको बताता है कि अगर वो लोग इतने ज्यादा जिस लेवल के सेडेशन में हैं वो लोग उस सेडेशन में अगर वो मरते हैं तो वो अपने यहाँ पे एक ऐसे लिम्बो जैसी चीज में घुस जाएंगे जो बेसिकली होता है एक सबकॉन्शियसनेस का पार्ट जिसमें बहुत ज्यादा इन्फिनिट सबकॉन्शियसनेस भरे हुए हैं और यहाँ पे जब तक मिशन कंप्लीट नहीं होता तब तक वो कुछ नहीं कर सकते, इसलिए उनको आगे बढ़ के मिशन को कंप्लीट करना ही होगा। यहाँ पे वो लोग डिसाइड करते हैं कि यहाँ पे एक गॉडफादर वाले फिगर को वो लोग इंट्रोड्यूस करने वाले हैं जो बेसिकली ब्राउनिंग है, और वो यहाँ पे एक आइडिया डालने वाला है ऑल्टरनेट विल को लेके कि वो कंपनी को डिसॉल्व करें। यहाँ पे एरियंडे और Cobb डिस्कस करते हैं कि सेडो का जो कंडीशन है उसमें क्या करना है, और यहाँ पे Cobb उसको बताता है कि वो और मेल एक बार ऐसे एक लिम्बो में आ चुके हैं, बेसिकली एक बार ऐसे लिम्बो में फंस चुके हैं पहले। बेसिकली ऐसा तब हुआ था जब वो दोनों मिलके एक ड्रीम शेयरिंग वाला चीज एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, और जब यहाँ पे मेल को होश आया था तो वो अभी भी विश्वास कर रही थी इस चीज को कि वो अभी भी अपने सपने में ही है। वो इतना ज्यादा इस चीज को लेके इतना ज्यादा कंफ्यूज हो गई थी कि अपने आप को जगाने की कोशिश करने में उसने छत से बेसिकली खिड़की से छलांग लगा दी थी और अपने आप को रियलिटी में मार डाला था।
और इसी वजह से अब हमें मालूम चलता है कि वो अपनी फैमिली अपने बच्चों से दूर क्यों है, क्योंकि उसको बेसिकली एक तरीके से मेल के मर्डर के लिए या मरने के लिए, सुसाइड के लिए पुश करके उसको गिरा के मार डालने के लिए किसी भी वजह से उसको फ्रेम करा जा रहा है। इसी वजह से वो यूएस छोड़ के अपने बच्चों को पीछे छोड़ के वहाँ से भाग निकला था। यहाँ पे रॉबर्ट और बाकी सारे लोग एक वैन में होते हैं जिसको यूसुफ चला रहा होता है और बाकी सारे यहाँ पे दूसरे लेवल में एंटर करते हैं। यहाँ पे एक होटल से रिलेटेड ड्रीम होता है जो बेसिकली ऑथर ने बनाया होता है। यहाँ पे कूपर परसुएट करता है रॉबर्ट को कि उसको यहाँ पे ब्राउनिंग ने किडनैप करा हुआ है, जिससे कि जो डिसोल्यूशन है उसको बंद करा जा सके। और इस बार बेसिकली ये होता है कि रॉबर्ट इस बार एक और लेवल डीपर चला जाता है इस चीज में, और बल्कि यहाँ रॉबर्ट उनको ज्वाइन करता है अपने खुद के सबकॉन्शियसनेस से लड़ने में। हमें यहाँ इसके बाद थर्ड लेवल का भी दिखाया जाता है जहाँ पे वो सारे मिलके एक एल्पाइन फोर्ट्रेस जैसी जगह है वहाँ पे घुसते हैं, जहाँ पे एम्स बेसिकली अपना प्रोजेक्शन का इस्तेमाल करता है उन लोगों को हटाने के लिए जो लोग उस फोर्ट्रेस को डिफेंड कर रहे होते हैं। मगर यहाँ पे एक गड़बड़ ये हो जाती है कि यूसुफ ने यहाँ पे जो उसका किक था वो थोड़ा जल्दी परफॉर्म कर देता है और इसी वजह से जितने सारे बाकी सारे लोग होते हैं टीम के वो सारे अपना अपना किक मिस कर जाते हैं। वो लोग यहाँ प्लान करते हैं कि वो एक और किक का इस्तेमाल करेंगे उस मौके पे जब वो जो जिस वैन में बैठे हुए हैं वो पानी से एकदम आके टकराएगा। जिसके बाद हमें ये भी दिखाया जाता है कि रॉबर्ट और सेडो मिलके स्नीक इन करते हैं उस फोर्ट्रेस के अंदर जहाँ पे inception को बेसिकली परफॉर्म करा जा सके। वेराज हम यहाँ पे एरियांडे और Cobb को देख पाते हैं कि वो लोग यहाँ पे स्नाइपर लेके बैठे हुए हैं और उनको एक तरीके से कवर प्रोवाइड कर रहे हैं। मगर यहाँ एक और गड़बड़ी ये हो जाती है कि सेडो का जो चोट होता है बेसिकली जो उसको पहले लेवल पे लगा होता है वो उसको थर्ड लेवल पे आके अफेक्ट करने लग जाता है। किसी तरह से रॉबर्ट तो उस फोर्ट्रेस के अंदर जाता है, मगर इसके पहले कि वहाँ पे एक बंद दरवाजे को वो खोल सके मेल वहाँ पर आ जाती है और उसको गोली मार देती है और वो मर जाता है। इसके बाद Cobb और एरियंडे जाते हैं लिम्बो के अंदर जिससे कि वो रॉबर्ट को वापस ला सके। तब तक यहाँ आर्थर यहाँ एक नया किक बनाने की कोशिश करता है जहाँ पे जिस लिफ्ट में वो होता है उसे वो किसी तरह से खराब करने की कोशिश कर रहा होता है। बेसिकली वहाँ पे वो बहुत ज्यादा एक्सप्लोजिव लगा रहा होता है। तब तक हम ये भी देख पाते हैं कि जो एम्स है वो भी अपना एक तरीके से खुद का किक बनाने की कोशिश कर रहा है, जहाँ पे वो खुद का एक एक्सप्लोजिव लगा रहा है उस पूरे बिल्डिंग को ही उड़ा देने के लिए। फाइनली Cobb और एरियंडे को मेल मिल जाती है, जहाँ पे Cobb बताता है कि उसको बेसिकली मेल को उसने जब लिम्बो से उठाने की कोशिश करी थी तब उसने एक inception उसके दिमाग के अंदर डाला था, जो बेसिकली था कि जो पूरी दुनिया है वो एक्चुअली में एक सपना है, मगर जो inception था वो बहुत ज्यादा डीप चला गया था। इतना ज्यादा डीप चला गया था कि मेल यहाँ बिलीव करने लग गई थी कि उसकी जो रियलिटी है, मतलब जो उसकी असली दुनिया है, वो भी एक ड्रीम का पार्ट ही है। और अल्टीमेटली इसी वजह से वो वहां से कूद के अपने आप को मार दी थी। फाइनली वो यहाँ पे अपना जो पीस है मेल के डेथ को लेके उससे वो अपना पीस बनाता है। तब तक हम ये भी देख पाते हैं कि एरियंडे ने यहाँ पे मेल को गोली मार दी है और दूसरी तरफ रॉबर्ट को होश आया है क्योंकि उसने यहाँ पे किक परफॉर्म करा था।
एरियंडे यहाँ पे कॉब को बार बार बोलने लगती है कि वो उसके साथ चले, मगर कॉब यहाँ पे बोलता है कि वो यहाँ ही रुकने वाला है जिससे कि वो सेडो को ढूंढ सके, क्योंकि यहाँ पे देखा जाए तो वो खुद भी एक तरीके के लिम्बो में चला गया था क्योंकि वो अपने चोट की वजह से थर्ड लेवल में मर गया है। जो फाइनली थर्ड लेवल पे वो रिवाइव हो जाता है बेसिकली रॉबर्ट, तो उसको यहाँ पे मालूम चलता है कि उसके जो फादर हैं जो अब डेथ बेड पे हैं वो उनको बता रहे हैं कि वो अपने लिए कोई सी चीज को क्रिएट करे, और यहाँ पे उसको ये भी मालूम चल जाता है कि उस चीज को उसके दिमाग में प्लांट करी गई है। हमें यहाँ पे अल्टीमेटली दिखाया जाता है कि टीम के जितने भी लोग हैं वो किक का इस्तेमाल करते हैं और वो लोग वापस से रियलिटी में आ जाते हैं पहले वाले लेवल पे। यहाँ पे हमें ये भी दिखाया जाता है कि ब्राउनिंग यहाँ पे रुका हुआ है रॉबर्ट के साथ, ये कंफर्म करने के लिए कि inception जो है उसने काम करा कि नहीं करा। वेराज हम यहाँ Cobb को देख पाते हैं जो अभी भी लिम्बो के अंदर है और उसको वहाँ पे सेडो तो मिल गया है मगर सेडो की जो उम्र है वो बहुत ज्यादा हो गई है और यहाँ पे वो सेडो को अपने अग्रीमेंट के बारे में याद भी दिलाने लगता है। जितने भी लोग ड्रीम कर रहे थे वो सारे अपने आप को पाते हैं कि उनकी नींद खुली है और वो सारे एक प्लेन में है और सेडो यहाँ पे एक फोन कॉल करता है। जब वो लोग फाइनली लॉस एंजलिस आ जाते हैं तो Cobb यहाँ पे जो उसका इमिग्रेशन है उसको पास कर जाता है और फाइनली हम ये भी देखते हैं कि उसका जो फादर इन लॉ है वो उसको वहाँ पे आया है पिक करने के लिए। फाइनली जब वो अपने घर पहुंचता है तो वो यहाँ पे मेल का जो टोटेम है उसका इस्तेमाल करता है, जो बेसिकली एक स्पिनिंग टॉप होता है जो इनडेफिनेटली स्पिन करते रहता है ड्रीम के अंदर। वो बेसिकली उसको स्पिन तो करता है टेबल पे ये टेस्ट करने के लिए कि वो एक्चुअली ड्रीम में है या रियलिटी में, मगर हमें एंड में ये मालूम चलता है कि वो उसको टेस्ट करके उसका जो रिजल्ट है उसको देखने के लिए पूरे एंड तक वेट करता ही नहीं है और उल्टा उसको अपने बच्चे दिख जाते हैं और वो उनके पास भाग के चला जाता है और मूवी खत्म हो जाती है। अगर आपको इस मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो then do like the video, subscribe to my channel, share it with your friends and don't forget to follow me on Instagram. Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching, bye.